तीन राउंड लगा दिया तो कितना मस्त पावरफुल हो गया। जल्दी से निकलने वाला नहीं है। हाय दोस्तों एवरीथिंग टेक्निकल चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। किसी भी लिथियम सेल्स को आपस में कनेक्ट करके उसको वेल्ड करने के लिए और बैटरी पैक बनाने के लिए स्पॉट्स वेल्डिंग मशीन का यूज़ करते हैं। आज हम बताएँगे कि उसका एम्पियर कैसे बढ़ाते हैं। ये ट्रांसफार्मर मैंने माइक्रोवेव ओवन से निकाला है। पुराना माइक्रोवेव ओवन था तो उसका ट्रांसफार्मर मैं यूज़ कर रहा हूँ। किसी भी स्पॉट्स वेल्डिंग मशीन को बनाने के लिए इसी ट्रांसफार्मर का यूज़ किया जाता है। आप चाहें तो एक यूज़ करें और अगर चाहें तो आप दो भी यूज़ कर सकते हैं। तो एक से ही हम इसका एम्पियर पावर बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ाते हैं, क्या चाहिए हमको, वो हम आपको सब कुछ इस वीडियो में बताने वाले हैं। स्पॉट्स वेल्डिंग मशीन बनाने के लिए मेन पार्ट होता है वो ये ट्रांसफार्मर। दूसरा हम कुछ इस तरह से वायर लेते हैं। ये थ्री थ्री एम एम का वायर है, मैंने दो वायर यूज़ कर रहा हूँ। आप जो है सिक्स एम एम या एट एम एम का एक वायर यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद हमें एक चाहिए पुश बटन और दो हमें कॉपर का कुछ इस तरह से स्क्रू चाहिए। आप अगर चाहें तो कोई भी इतना बड़ा बड़ा वायर कट करके इतना ही मोटा कॉपर वायर ले सकते हैं। हमें टेस्टिंग के लिए दो सीट्स लेते हैं। ये सीट मैंने किसी डब्बे से कट करके बनाया है और इसको हम आपको वेल्ड करके दिखाएंगे कि कैसे इसका पावर काम कर रहा है। एक टर्न, दो टर्न, तीन टर्न, कितने हम इसमें राउंड लगाते हैं, कितने चक्कर लगाते हैं, ये उसी से इसका एम्पियर पावर बढ़ेगा। ठीक है, तो हम आपको लाइव टेस्ट करके दिखाते हैं कि इसका आ, कितने चक्कर में कितना एम्पियर और कितना पावरफुल स्पॉट्स वेल्डिंग मशीन बनता है। तो सबसे पहले हम यहाँ से वायर डालते हैं। ये एक इंड यहाँ से ये ऐसे ही रहेगा, इसको हम इधर रखते हैं। दूसरा वाला इंड फिर हम इसमें घुमाएंगे। ये वाला जो इंड है इसी इंड को हम फिर वापस यहाँ से डालेंगे। मैं इसकी जो वायरिंग कर रहा हूँ ये डबल वायर से कर रहा हूँ, तो इसलिए ये हमारा दो चक्कर हो गया। आपको चार वायर दिख रहा है लेकिन ये दो चक्कर है। ठीक है, डबल वायर से मैंने दो चक्कर इसमें लगा दिए हैं। तो आप देखते हैं कि दो चक्कर के बाद इसका पावर कितना है। इस पत्ती को हम दोनों वेल्ड करके देखेंगे। मैं इसको टेस्ट करके आपको दिखाता हूँ। इसके बाद इसका हम और राउंड बढ़ा कर देखेंगे।
हमें इस स्क्रू को या जो भी आप इसके जगह पे वायर लगा रहे हैं उसको अच्छी तरह से फिक्स कर लेना है, एकदम टाइट कर लेना है ताकि स्पार्क होने का कोई भी चांसेस ना रहे। दोस्तों, परमानेंट सोल्यूशन के लिए आप कनेक्टर का यूज़ करें और या तो फिर यहाँ से आप सोल्डरिंग आयरन से अच्छे से सोल्ड कर लें ताकि स्पार्क ना करे। इसके बाद इस टेप को हमें यहाँ पर अच्छे से लपेट देना है, नहीं तो ये हीट होगा और हमारा हाथ जलेगा। जहाँ पर हमें पकड़ना है वहाँ पर ये टेप लगा देना है। ये जो कॉइल हम डाल रहे हैं, इस कॉइल को हमें अच्छी तरीके से इसको खींच के टाइट कर लेना है और टाइट करके एक इस तरह से केबल टाई लेना है। उस केबल टाई से हमें इसको बांध देना है। जितना अच्छे तरीके से हम इसको टाइट करके बांधेंगे उतना ही अच्छा ये वर्क करेगा। तो ये हमारा स्पोर्ट्स welding machine बनकर दोस्तों रेडी हो गया है। अगर आपको एक काम चलाने के लिए बनाना है तो सिर्फ इतने से ही आपका स्पॉट्स वेल्डिंग मशीन बनकर रेडी हो जाता है। इतने चीज़ की रिक्वायरमेंट पड़ती है। देखिए ये आवाज़ कर रहा है, आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये सीट्स को वेल्ड नहीं कर पा रहा है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें अभी डबल वायर से दो टर्न लगाए हैं हमने, ठीक है। तब हमारा जो पावर दिख रहा था वो ऐसा दिख रहा था। अब हम क्या करेंगे, इसमें एक टर्न और लगा देंगे। तो चलिए हम एक टर्न और लगा के देखते हैं फिर कैसा पावर इसका दिखता है हमें। ये हमने इसमें तीन राउंड लगा दिए हैं अभी और हम इसको टाइट कर देते हैं और ये हमारा बनकर हो गया रेडी। ठीक है दोस्त, ये आप देख सकते हैं दो दो चार दो छः, इसमें टोटल आपको छः वायर दिख रहे होंगे। तो मतलब मैंने तीन टन लगाए हैं, डबल वायर से तीन टन लगा दिए, इसलिए छः हो गया अभी। ठीक है, अब हम देखते हैं इसका पावर, इसका एम्पियर क्या होता है। इस पत्ती को वेल्ड करके दिखाते हैं। अगर आप इसका ट्रांसफार्मर लेना चाहते हैं तो जहाँ पर ये रिपेयरिंग होता है उस शॉप पर आपको सौ से डेढ़ सौ में मिल जाएगा। देखिए दोस्तों कितना पावरफुल हो गया अभी ये, देखिए तीन राउंड लगा दिया तो कितना मस्त पावरफुल हो गया। नीचे लकड़ी है तो ये पूरा लकड़ी भी जला दे रहा है। इस तरीके से इसका वेल्डिंग मैंने कर दिया है। देखिए बराबर ये यहाँ से चिपक गया है। ठीक, अगर इसको हम खींच के निकालते भी हैं तो ये जल्दी से निकलने वाला नहीं है।
ये निकल नहीं रहा है जल्दी, मतलब ये बहुत अच्छी तरीके से चिपक गया है। तो इस तरीके से आप एक अपने बैटरी पैक बनाने के लिए घर पे ही स्पॉट्स वेल्डिंग मशीन बना सकते हैं। ऑल द बेस्ट दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए बाय। और हाँ, एक लाइक ज़रूर कर दें।